हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल Exam91 पे। और चलिए देखिए, जो हम लोगों ने सीरीज स्टार्ट की थी vocab सेक्शन की, जिसमें आपको वन वर्ड और ईडियम्स जो है मैं प्रोवाइड करा रहा था, क्योंकि ये वन वर्ड जो है आपको दो वन वर्ड देखने को मिलते हैं, अप्रॉक्सीमेट टू ईडियम्स भी हमको देखने को मिल जाते हैं हमारे एक पेपर में। तो चार हो गए। अब इन चार में से आप ये समझ लीजिए कि चार, अ, अगर नंबर में चार क्वेश्चन आपके यहाँ पे मिलते हैं और चारों क्वेश्चन अगर आप सही कर लेते हैं तो सोचिए आप इंग्लिश में कितना आगे हो जाएं कितने बच्चों से। तो इसलिए ये मैंने सीरीज चालू की और आप लोग उसको देख भी रहे हैं। ये देख के काफ़ी अच्छा लगा कि आप लोगों को वो चीज़ देखने में सही भी है कि आप लोग देख रहे हैं तो मेरा भी मन करता है चलिए मैं भी बना दूँ। चलिए तो आज हम लोग जो है 51 से स्टार्ट करेंगे, 50 तक हमारे हो चुके थे। जिसने भी अभी तक पुराने वीडियोज़ को नहीं देखा है वो जाके आप जो है ज़रूर देख लीजिए, ठीक है, क्योंकि इसीलिए मैंने जो है उनको कंप्लीट करके डाला हुआ है। बाकी जो लोग वीडियो को देखते हैं भाई दोस्तों, सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें और शेयर कर दिया करें। और जो लोग नए आते हैं चैनल पे, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए क्लास आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पे 51 में देखते हैं क्या लिखा हुआ है। चलिए <clears throat> क्या लिखा हुआ है, that which taste for short time, मतलब जिसका जो है स्वाद थोड़ी देर के लिए रहता है वो क्या होता है, ट्रांजिस्ट्री होता है। इसका मतलब क्या होता है, क्षणिक, ट्रांजिस्ट्री क्षणिक होता है। रेगुलर हमेशा नियमित होता है। और रोटेटरी मतलब होता है, रोटेटरी का मतलब होता है <coughs> मतलब बदलते रहना या पहिए की तरह घूमने वाला, एक के बाद एक वाला, ऐसे कि अभी आया फिर थोड़ी देर बाद आ जाएगा, ऐसे। चलिए फिर 52 नंबर देखिए, रेडी टू बिलीव एनीथिंग, मतलब जो बिलीव करने, जो मतलब किसी भी पे बिलीव करने के लिए तैयार हो, तो उसको क्या कहते हैं, क्रेडिबल, इनक्रेडिबल, क्रेडुलस और इनक्रेडुलस। तो दोस्तों क्रेडुलस कहते हैं, क्रेडुलस का मतलब होता है सहज या विश्वासी, ठीक है। सहज का मतलब होता है, सॉरी, क्रेडुलस का मतलब होता है सहज या विश्वासी, क्रेडिबल का मतलब होता है विश्वसनीय, इनक्रेडिबल का मतलब होता है अतुलनीय, आश्चर्यजनक या, और इनक्रेडुलस का मतलब होता है अविश्वासी। चलिए आगे बढ़िए, 53 number, a four footed animal, जो चार, जो मतलब चार पैरों वाला जानवर, उसको क्या कहते हैं। देखिए याद रखिएगा, 1 का होता है मोनो, 2 का होता है बायो, बाई, और टू का, 3 का होता है ट्रायो, और 4 का होता है क्वाड। तो क्वाड वाला आपका जो भी होगा वो सही हो जाएगा। क्यों, अ फोर फुटेड एनिमल तो क्वाड रूप्ड, क्वाड रूप्ड ये हो जाएगा। इसका मतलब होता है क्वाड रूप्ड का मतलब चार पैर का जानवर। और टेट्रापोड, टेट्रापोड का मतलब होता है केवल चार पूरे <coughs> पैरों वाला कीड़ा। और पॉलीपैड का मतलब होता है बहुलक, यानी कि बहुत, ठीक है, जिसके बहुत से ज्यादा पैरों के, जैसे ऑक्टोपस को कह सकते हैं। 54, a place of shelter for ship, जो शिप होती हैं उनको रखने की जगह, उसको क्या कहते हैं, उसको दोस्तों हार्बर कहते हैं, हार्बर, ठीक है। चलिए 55 देखिए, 55 में क्या लिखा हुआ है, constant effort to achieve something, ठीक है, लगातार किया हुआ संघर्ष कुछ पाने के लिए, तो उसको क्या कहते हैं? परसेवरेंस कहते हैं, यानी कि लगन और दृढ़ता। परसेवरेंस कहाँ लिखा हुआ है? चौथे पे लिखा हुआ है, ठीक है। फिर क्या लिखा हुआ? पेशेंस लिखा हुआ, पेशेंस का मतलब धीरज होता है। वेगोर लिखा हुआ है, वेगोर का मतलब जोश होता है। और अटेम्प्ट, अटेम्प्ट का मतलब क्या होता है दोस्तों? कोशिश होती है। चलिए फिर देखिए ये आ, आपको 2005 में पूछे, 2005 से लेकर 7 तक पूछे गए क्वेश्चंस थे। 56 देखिए, वन हु कलेक्टेड कॉइन्स, जो सिक्के इकट्ठे करता है उसको न्यू क्या कहते हैं? न्यूमेस्मेस्ट, न्यूमिस्मेटिस्ट कहते हैं, न्यू न्यूमिस्मेटिस्ट कहते हैं, यानी कि सिक्के जो मुद्रा शास्त्रक कहते हैं, यानी कि जो मुद्रा को इकट्ठा करने वाला होता है। आर्कियोलॉजिस्ट लिखा है, आर्कियोलॉजिस्ट का मतलब पुरातत्व होता है, पुरातत्ववेत्ता। और फिलेटेलिस्ट लिखा हुआ है, इसका मतलब टिकट संग्रही होता है। कौन नोजियर लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है पारखी। चलिए 57 देखिए, a system of government in which only one political party is allowed to function. एक ही पार्टी ऐसी होगी जो उस मतलब जो है फंक्शन करने के लिए, ठीक है, वही अलाउ की जाएगी, बाकी और ऐसी कुछ कोई भी नहीं होगी। तो <coughs> उसको क्या कहते हैं? टोटली टेरिनिज्म, ये तीसरा वाला। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है सर्वाधिकारवाद, सर्वाधिकारवाद। ओलिगार्ची होता है, इसका मतलब होता है अल्पतांत्रिक देश। <coughs> डिक्टेटरशिप का मतलब होती है तानाशाही। और थियोक्रेसी होता है, इसका मतलब होता है धर्मतंत्र। <coughs> चलिए फिर 58 देखिए, 58 में क्या लिखा? मोर्स लिखा हुआ, sorry, custom and habits of a particular group, groups, customs and habits of the particular group, मतलब एक पर्टिकुलर ग्रुप हो जो कस्टम्स हो या हैबिट्स में हो, तो देखिए उसको क्या कहते हैं? मोर्स। मोर्स का मतलब क्या होता है दोस्तों? रीति रिवाज, ट्रेडिशंस, राइट्स और रिचुअल्स। तो देखो ट्रेडिशंस मतलब होती है परंपरा, और जो राइट्स लिखा हुआ है इसका मतलब धार्मिक रीति रिवाज होते हैं, और रिटुअल्स, रिचुअल्स लिखा जो है इसका मतलब रिवाज होते हैं। तो जो मोर्स होता है इसका मतलब रीति रिवाज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए customs and habits of a particular group, कि मतलब एक जैसे कोई धर्म का अपना एक कोई काम करने वाला हो तो इसलिए उसको ग्रुप यूज किया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर किसी धर्म में कोई मान्यता होती है तो उसको क्या कहते हैं? रीति रिवाज कहते हैं। चलिए 59 देखिए, a body of persons appointed to hear evidence and give their verdict in trials। <coughs> मतलब बॉडी ऑफ पर्सन्स एक मतलब ऐसे लोगों का समूह अपॉइंटेड टू हियर एविडेंस, मतलब जो साक्ष्य होंगे उनको सुनना, and give their verdicts in trials, मतलब अपने जो ट्रायल होगा उसमें उसको uh, मतलब अपना वर्डिक्ट देना, तो उसको क्या कहते हैं? एसोसिएशन, काउंसिल, बार या ज्यूरी। तो ज्यूरी कहते हैं। ज्यूरी का मतलब होता है निर्णायक समिति होता है, एसोसिएशन का मतलब होता है संस्था या समिति होता है, काउंसिल का मतलब होता है समिति, और बार का मतलब होता है अदालत।
चलिए 60 नंबर देखिए, इनडिफरेंट टू प्लेजर और पेन, इसको क्या कहते हैं? <coughs> वैसे तो स्टोइक कहते हैं, अब यहाँ पे स्टोइक तो लिखा नहीं है, स्टोइकिज्म लिखा हुआ है, तो इसका मतलब <coughs> 60 का 3 बिल्कुल सही हो जाएगा। इसका मतलब होता है आत्म संयम या कह सकते हैं उदासीन। उदासीन व्यक्ति वो होता है जिसको अगर आप काटें भी तो उसको पता नहीं, दर्द नहीं पता चलेगा, उसको ये नहीं पता होता कि ये दर्द है कि हमको हंसना चाहिए कि रोना चाहिए, वो क्या होता है, वो उदासीन होता है। ठीक, परसेवरेंस का मतलब होता है लगन या दृढ़ता, टॉलरेंस का मतलब होता है सहन शक्ति, और रेटिसेंस का मतलब क्या होता है, अल्पभाषित। चलिए फिर क्या लिखा हुआ, a place where soldiers life. Soldier कहाँ रहते हैं? टैंक्स में, शेक्स में, ऑर्डिनेंस डिपोट्स में या बैरक्स में रहते हैं। तो दोस्तों आपने भी सुना होगा कि बैरक में चले जाओ, बैरक में रहते हैं। कहाँ रहते हैं? बैरक में, तो बैरक हो जाएगा। बैरक का मतलब क्या होता है? बैरक का मतलब होता है सैनिक, सैनिकों के लिए रहने का स्थान या सैनिकों के लिए बने घर। ठीक, फिर शेक्स, शेक्स का मतलब होता है छोटा कमरा या कुटिया। ऑर्डिनेंस डिपोट्स, इसका मतलब होता है युद्ध सामग्री रखने वाला स्थान। चलिए, one who is beyond reforms, जो रिफॉर्म के पीछे होता है उसको क्या कहते हैं? ऑप्टिमिस्टिक, इनकॉर्जिएबल, इनडिफिटेबल, नोटोरियस। तो देखो दोस्तों, जब वन who beyond reforms मतलब जो रिफॉर्म्स के पीछे होता है उसको इनकॉर्जिएबल कहते हैं। इनकॉर्जिएबल का मतलब होता है असु सॉरी असुधार्य होता है, असुधार्य। ठीक है, <clears throat> और ऑप्टिमिस्टिक आशावादी होता है। इन इनडिफिटेबल का मतलब होता है अथक, और नोटोरियस मतलब होता है कुख्यात। चलिए 63 नंबर देखिए, साइंस ऑफ डिसीजेस क्या कहलाता है इसको? फियोलॉजी, पैथोलॉजी या साइकोलॉजी या वायरोलॉजी। तो दोस्तों साइंस ऑफ डिसीजेस जो होता है ये पैथोलॉजी होता है। क्या होता है? पैथोलॉजी, इसका मतलब होता है रोग विज्ञान। और फिलोलॉजी का मतलब होता है भाषा शास्त्र, और साइकोलॉजी का मतलब होता है मनोविज्ञान, और वीरोलॉजी का मतलब होता है विषाणु विज्ञान। 64 देखिए, one who secretly listen to the talks of other, जो चोरी छुपे किसी दूसरे की बात सुनता है उसको क्या कहते हैं? स्पाई, डिटेक्टिव, इमिसेरी या एविस ड्रॉपर, एविस ड्रॉपर। तो इसका मतलब जो दूसरों की बातें चोरी छुपे सुनता है उसको एविस ड्रॉपर कहते हैं। <clears throat> इसका मतलब होता है छिपकर दूसरों की बात सुनने वाला। स्पाई मतलब क्या होता है? स्पाई मतलब गुप्तचर या जासूस होता है। डिटेक्टिव का भी मतलब गुप्तचर जासूस होता है। एमिसेरी का मतलब भी गुप्तचर या जासूस ही होता है।
चलिए फिर फिफ्टी सिक्सटी फाइव नंबर देखिए क्या लिखा है, one who believes in no government and therefore insist disorder in state, मतलब जिसको ये विश्वास होता है कि जहां पे कोई गवर्नमेंट नहीं होनी चाहिए है, और ऐसे ही सरकार मतलब ऐसे ही चलना चाहिए, तो मोनार्चिस्ट होता है, अनार्चिस्ट होता है, ऑटोक्राट होता है, ऑटोक्राट होता है या नेक्सलिस्ट, नेक्सलिस्ट होता है। देखो ये अनार्चिस्ट होता है। अनार्चिस्ट का मतलब होता है अराजकतावादी। इनका मानना होता है कि कोई भी सरकार सरकार होगी नहीं तो किसी भी तरीके के कोई नियम नहीं होंगे, कोई कानून नहीं होंगे, इनका जो मन होगा ये लोग वो कर सकते हैं, तो इसीलिए अराजकतावादी होना चाहिए। <coughs> फिर मोनार्चिस्ट का मतलब होता है राजतंत्रवादी, ऑटोक्राट का मतलब होता है, ऑटोक्रेट का मतलब होता है स्वेच्छाचारी विशेष शासक, और नक्सलिस्ट का मतलब होता है नक्सलवादी। चलिए फिर क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ अ माइल्ड और indirect expression substitute for an offensive और हैरेस वन। ठीक है, 66 में <coughs> अ माइल्ड और indirect expression substitute for an offensive और harass one, euphemism, euphemism, tourism, favouritism या अल्टूरिज्म। तो इसका मतलब क्या होता है, यूफेमिज्म। यूफेमिज्म का मतलब होता है मंगल भाषित या मंगल भाषित का व्यवहार, जो मंगल भाषा बोलता है बहुत हल्की वाली। टूरिज्म का मतलब क्या होता है, <coughs> टूरिज्म का मतलब स्वयं सिद्ध होता है। फेवरेटिज्म का मतलब क्या होता है, पक्षपात होता है। और अल्टूरिज्म का मतलब होता है परोपकारिता। तो दोस्तों यहाँ पे इसका आंसर सही क्या हो जाएगा, ये यूफेमिज्म। चलिए दोस्तों 67 नंबर देखते हैं क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है the murder of parent और अ नियर रिलेटिव, यानी कि पेरेंट मतलब किसी सिंगल माता या पिता का, माता या पिता की हत्या या किसी नज़दीकी रिश्तेदार की हत्या, उसको क्या कहते हैं। चलिए पैटरीसाइड लिखा हुआ है, ये पिता की हत्या होता है। पेरिस पेरिसाइड लिखा हुआ है, फिर मैट, मैटरीसाइड लिखा हुआ है, फिर होमिसाइड लिखा हुआ है, ये जनसंहार होता है होमिसाइड, मैटरीसाइड माता की हत्या होता है। ठीक है, फिर जो पेरिसाइड लिखा हुआ है इसका मतलब होता है माता या पिता की हत्या या रिश्तेदार की हत्या। चलिए animal who lives in herds, जो मतलब ऐसे जानवर जो झुंड में रहते हैं उनको क्या कहते हैं, सोशिएबल, गार्गेरियस, कार्निवोरस या सोशल। तो देखो दोस्तों जो झुंड में रहते हैं उनको ग्रीगेरियस कहते हैं। ग्रीगेरियस का मतलब होता है झुंड में से संबंधित, और सोशिएबल का मिलनसार, कार्निवोरस मांसाहारी, सोशल मिलनसार। ठीक, a road, a broad road bordered with trees, मतलब एक कोई चौड़ी सड़क जिसके दोनों तरफ पेड़ लगे हों, उसको क्या कहते हैं। चलिए बाउडियोर, बाउडोर और बाउ, बाउलीवर्ड एवेन्यू <coughs> या फैस्केड। <coughs> तो बाउलीवर्ड होता है, इसका मतलब होता है कि मुख्य मार्ग होता है एक तरीके से, कि जब broad road <coughs> bordered with trees. फिर बाउडियर का मतलब होता है श्रृंगार कक्ष, एवेन्यू का मतलब होता है पथ, या फैस्केट का मतलब होता है मुख, ग्रह मुख।
Violation of something holy और स्केर्ड, तो इसका मतलब क्या हो जाता है? प्रोफेनिटी होता है, सेडिटेशन होता है, स्कैरिलेज होता है या स्लेंडर होता है। तो दोस्तों इसका मतलब होता है स्कैरिलेज, इसका मतलब होता है अपवित्रीकरण, ठीक है। और ये प्रोफेनिटी लिखा हुआ है, इसका धर्म निंदा होता है। सेडिटेशन लिखा हुआ है, इसका मतलब विद्रोहता, विद्रोहात्मक आचरण होता है। और स्लेंडर का मतलब होता है मानहानि। चलिए फिर लिखा हुआ है simple fast spreading plant without flower और leaves which can often cause diseases. अच्छा, जिसमें मतलब ना तो पेड़ फूल होते हैं ना ही पत्तियां होती हैं, इस तरीके के जो पेड़ पौधे होते हैं इसको क्या कहते हैं, जो बीमारी का कारण बनते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? बैक्टीरिया, एमोबी, अमीबिया, वायरस या फंगस। दोस्तों ये फंगस होता है, क्या होता है? फंगस। जैसे इसको फफूंद बोलते हैं ना, तो इसमें आपने कोई देखा होगा कोई पेड़ पौधे इस, ये इसमें ना तो कोई पत्तियां होती ना ही कोई फल आता है, लेकिन अगर ये जिस चीज़ पे भी लग जाए, अगर आप उसको खा लीजिए तो आप बीमार जरूर पड़ जाएंगे। तो इसका मतलब क्या होता है? फफूंदी होता है। बैक्टीरिया मतलब जीवाणु होता है, अमीबिया मतलब सूक्ष्म जीवाणु होता है और वायरस मतलब विषाणु होता है। <coughs> फिर लिखा हुआ है one who is greedy. Greedy मतलब एक तरीके का भुक्खड़ कह सकते हैं, भूखा हुआ है या लालची। तो वन हु इज ग्रीडी, उसका क्या मतलब हो जाएगा? वॉरकेसियस का मतलब होता है भुक्खड़, और अवेरसियस का मतलब होता है लोभी या लालची, कार्निवोरस मांसाहारी और ओमनिवोरस शाकाहारी होता है। नहीं सॉरी, ओमनिवोरस सभी कुछ खाने वाला है, सब ओ मनी तो सब कुछ, <coughs> ठीक है। तो वॉर्सियस का मतलब होता है क्या? भुक्खड़ होता है। तो वन हु इज ग्रीडी, जो हमेशा मतलब लालच की तरफ, लालच से देखता रहे या भूखा हो या आपके तरफ खाने को ही मांगता रहे। चलिए से 73 देखिए, an area of land that is controlled by ruler. कोई एक ऐसा एरिया या लैंड मतलब जमीन का हिस्सा जिस पर कंट्रोल्ड बाय रूलर किसी राजा का शासन होता है, तो उसको क्या कहते हैं? कॉलोनी, डोमिनियन, कंट्री या म्यूनिसिपलिटी। तो डोमिनियन होता है दोस्तों। डोमिनियन का मतलब होता है एक सरकार या शासक द्वारा शासित क्षेत्र, या कह सकते हैं कि प्रमुख। कॉलोनी, कॉलोनी का मतलब होता है उपनगर। कंट्री, कंट्री का मतलब होता है देश वतन, और म्यूनिसिपैलिटी का मतलब होता है नगर पालिका। फिर, फिर लिखा हुआ है an area of land is controlled by, अच्छा रूलर, ये तो डोम, ये बता ही चुके हैं, डोमिनियन होता है। चलिए फिर सात चौहत्तर नंबर देखिए, a place where Jews worship according to their religion, मतलब जो अपने धर्म के अनुसार जहाँ पे पूजा पाठ होता है उसको, उस प्लेस को क्या कहते हैं? <coughs> साइनागोगियस साइनागोग्यू होता है और इसका मतलब क्या होता है? यहूदी उपसा <coughs> यहूदी उपासना गृह। अच्छा हाँ ठीक है, साइनागोग्यू होता है, इसका मतलब होता है यहूदी उप, उपासना गृह। और कैथ कैथेड्रल मतलब होता है प्रधान गिरजाघर, और चैपल का मतलब क्या होता है? पूजा घर। और डेमनिग्यू का मतलब क्या होता है? दुर्जनों का नेता। चलिए 75 नंबर देखिए, regular user of place restaurant ETC, जो मतलब जो वहां पे रेगुलर आता हो रेस्टोरेंट या जैसे कोई एक जगह पे, उसको क्या कहते हैं? ठीक है, क्लाइंट, क्लाइनेटेल कहते हैं, ऑफ्टन कहते हैं या यूजर्स कहते हैं। तो दोस्तों इसको क्लाइंटेल कहते हैं। क्लाइंटेल का मतलब होता है ग्राहक गण। क्या होता है? ग्राहक गण। बाकी क्लाइंट का भी मतलब ग्राहक होता है, लेकिन जब हमें कहीं एक पर्टिकुलर जगह पर रेगुलर आ जा रहे हैं तो उसको ग्राहक गण में शामिल करते हैं। ठीक, चलिए, the study of religion and religious ideas and beliefs, इसको क्या कहते हैं? थियोक्रेसी, थियोसफी या थियोलॉजी या थिएज्म। तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों? थियोलॉजी कहते हैं। The study of religion religious ideas and beliefs, इस क्या कहते हैं? थियोलॉजी कहते हैं। इसका मतलब धर्मशास्त्र, जो धर्म की शिक्षा लेता है, ठीक है, या उसके बारे में आइडिया वगैरह देता है और उस पर बिलीव करता है, तो उसको थियोलॉजी कहते हैं। थियोक्रेसी का मतलब धर्मतंत्र, थियोसफी का मतलब होता है आध्यात्म विद्या, और थेइज्म का मतलब होता है ईश्वरवाद, आस्तिकवाद, <coughs> आस्तिकवाद। चलिए, dissection of a dead body to find the cause of death. अच्छा, मतलब उसकी बॉडी की देखभाल करना जिससे ये पता चल सके कि इसकी जो है डेथ किस वजह से हुई थी। तो क्या होता है? बायोप्सी होती है, इन्वेस्टिगेशन होता है, सर्जरी होता है या ऑटोप्सी होता है। देखो ऑटोप्सी होता है जो पोस्टमार्टम हम लोग करते हैं उसको ऑटोप्सी कहते हैं, उसका सब परीक्षा होता है। बायोप्सी का मतलब होता है जीवित ऊतकों की जांच करना, और इन्वेस्टिगेशन का मतलब होता है जांच पड़ताल, और सर्जरी का मतलब होता है कि मतलब ऑपरेशन कह सकते हैं एक तरीके से, ठीक है, जो ऑपरेशन हम लोग करते हैं। हम लोग का मतलब जो डॉक्टर लोग होते हैं, हम लोग का मतलब आप हमसे मत ले लीजिएगा कि बाद में आप कहें कि सर जी आप तो डॉक्टर भी बन गए। चलिए 78 देखिए, अ पर्सन विदाउट ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस इन अ स्किल और सब्जेक्ट, तो उसको क्या कहते हैं? नौसिखिया कहते हैं। नौसिखिया मतलब नोवाइस होता है, ठीक है। और ये चैपलेन का मतलब क्या होता है? पुरो पुजारी या पुरोहित कह सकते हैं, ठीक है। और मैसोन लिखा हुआ है, इसका मतलब राजमिस्त्री होता है। आर्टिशियन का मतलब दस्तकार होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए फिर हम लोग पहुंचते हैं 79 की तरफ। 79 क्या है? One who stay away from school without permission, जो मतलब अपने स्कूल से विदाउट परमिशन यानी कि बिना किसी आज्ञा या बिना किसी परमिशन से दूर रहता है, उसको क्या कहते हैं? पेडेंट, स्प्लिकेंट, मेडिटेशन, मेंडिकेंट या ट्रॉन्ट। ट्रॉन्ट ट्रॉन्ट कहते हैं जो गैर हाजिर रहने वाला बच्चा होता है उसको ट्रॉन्ट कहते हैं, ठीक। पेडेंट का मतलब होता है पीड़ितवादी, और सप्लीकेंट का मतलब होता है विनयी या प्रार्थी, और मेंडिकेट मेंडिकेंट जो लिखा हुआ है इसका मतलब होता है भिक्षुक।
चलिए फिर the act of killing a whole group of people specially a whole race, अभी मैंने आपको बताया था इसके बारे में, ठीक। पैट्रिसाइड पिता की हत्या, और पेरिसाइड अभी मैंने आपको बताया था कि किसी, अ, रिश्तेदार या पि-, माता या पिता में से किसी की हत्या, मैट्रिसाइड माता की हत्या, और जेनोसाइड नरसंहार होता है, मतलब पूरे ग्रुप को मारना, ठीक है, किसको, पूरे ग्रुप को मारना। तो यहाँ पे किलिंग ऑफ होल ग्रुप था तो जीनोसाइड हो जाएगा, ठीक है, मैंने सभी के बारे में अभी पीछे ही बताया था। चलिए इक्यासी नंबर देखिए, government in which all religions are honoured, <clears throat> एक ऐसी सरकार जो सभी धर्मों को मानती है और सम्मान देती है, उसको क्या कहते हैं, कम्युनिस्ट, सोशलिस्टिक, सेकुलर या कैपिटलिस्ट। तो सेकुलर होता है। सेकुलर क्या होता है, सभी धर्मों को मानने वाला या धर्मनिरपेक्ष। कम्युनिस्ट का मतलब क्या होता है, जो साम्यवादी होता है। सोशलिस्ट का मतलब आपको बताया था समाजवादी, और कैपिटलिस्ट का मतलब पूंजीवादी। A place where government and public record are kept, तो उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको आर्चीव बोलते हैं। आर्चीव मतलब होता है लेखागार। क्या मतलब होता है दोस्तों, लेखागार, जहां सारा सामान, ये सारी <coughs> जो रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं। म्यूजियम, म्यूजियम का मतलब होता है संग्रहालय, और शेल्फ का मतलब होता है ताक या डाकखाना, और सेलर का मतलब होता है तहखाना। Living together of a man and woman without being married each other, इसको क्या कहते हैं, मैरिज कहते हैं, इक्यूपेज कहते हैं या लीनिएज कहते हैं या कॉन्क्यूबिनेज कहते हैं। तो दोस्तों जब भी कभी द-, जो दो जोड़े मतलब एक कपल बिना शादी के रहता है उसको क्या कहते हैं, उसको कॉन्क्यूबिनेज कहते हैं। इसका मतलब होता है उपपत्नीत्व। क्या होता है, उपपत्नीत्व, यानी कि आपने शादी नहीं की लेकिन पति पत्नी के तरीके से रह रहे हैं। मैरिज मतलब शादी होता है, इक्यू पेज का मतलब होता है सामग्री या चौपहिया गाड़ी, और लीनिएज का मतलब होता है गोत्र या कुल। टू मच ऑफिशियल, अ, फॉर्मेलिटीज, मतलब बहुत सी ऐसी सरकारी फॉर्मेलिटीज जिनका कोई मतलब नहीं होता, उसको क्या कहते हैं, रेड टेपिज्म, लाल फीताशाही, ठीक है। और ब्यूरोक्रेसी का मतलब क्या होता है, नौकरशाही, अधिकारी वर्ग, या नेपोटिज्म का मतलब होता है कुल पक्षपात, या और ये फॉर्मेलिज्म का मतलब क्या होता है, रीतिवाद। तो यहाँ पे रेड टेपिज्म हो जाता है जब ज़्यादा फॉर्मेलिटीज की जाती हैं तब। Dry weather with no rainfall, मतलब सूखा मौसम बिना बरसात के, उसको क्या कहते हैं। चलिए ड्रॉट लिखा हुआ है, ड्राफ्ट लिखा हुआ है, ड्राउट लिखा हुआ है, डिजर्ट लिखा हुआ है। तो दोस्तों <coughs> जो ड्राउट होता है, D R O U G S T, इसका मतलब होता है झोंका। क्या होता है, झोंका, मतलब एक सूखी हवा, मतलब ये कह सकते हैं कि सूखा मौसम और जिसमें बरसात ही ना हो तो उसमें झोंका। ड्राफ्ट का मतलब क्या होता है, प्रारूप या नहीं, सॉरी, ड्राउट का मतलब झोंका होता है। भाई मैं सोचूं ड्राउट, ड्राफ्ट का मतलब तो सूखा या अकाल होता है, हम्म? इसका मतलब सूखा या अकाल होता है दोस्तों, इसका मतलब झोंका होता है।
ठीक है। और डिजर्ट, डिजर्ट मतलब आपको पता ही मरुस्थल या रेगिस्तान होता है। चलिए, a silly look that is lustful, इसको क्या कहते हैं? इसको लीर कहते हैं। लीर मतलब क्या होता है कि बुरी नजर से देखना या कुदृष्टि डालना। लोर का मतलब विद्या, लार्क मतलब मजाक यार, और लिटोरल का मतलब क्या होता है? तटीय। चलिए, jocular person who is full of amusing anecdotes, any any anecdotes, इसका मतलब क्या हो जाएगा? वाइल, योकेल, वैग या एओन। तो इसका मतलब होता है wag, W A G wag. Wag का मतलब क्या होता है? ये मस्खरा होता है, ठिठोलिया करने वाला होता है, जैसे एक तरीके से जोकर कह सकते हैं, जो हम लोग जो जोकर जो उसमें देखते हैं सर्कस वगैरह में। Deep in thought, deep in thought का मतलब क्या होता है? चलिए ये लिखा हुआ मेडिटेशन, पेंसिव, पेस्की या परलोइन। तो देखो मेडिटेशन अलग चीज होती है, लेकिन इसका जो डीप इन थॉट मतलब किसी सोच में डूबे हुए हो ना, तो इसका मतलब होता है ये पेंसिव। पेंसिव का मतलब क्या होता है? विचार मग्न होता है, ठीक है। मेडिटेशन मतलब होता है कि हम लोग ईश्वर का स्मरण करके करते हैं जब, दोनों में बहुत अंतर है। विदाउट रिस्क ऑफ पनिशमेंट मतलब जहां पे सजा का कोई डर ना हो, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? इम्प्यूडेंट, इम्प्यूनिटी, इनएक्सोरेबल, इम्प्यूटेरेबल। तो दोस्तों जब भी कभी सजा का डर नहीं होता तो वो क्या होता है? इम्प्योरिटी होता है। इम्प्योरिटी का मतलब होता है दंड मुक्ति, इम्प्यूडेंट का मतलब होता है अक्खड़, और इनएक्सोरेबल का मतलब होता है अनवरत, और इम्परट्यूरेबल का मतलब होता है अविचलित। फिर excessive pre preoccupation with one's health, अच्छा इसको क्या कहते हैं? इसको हाइपोकॉन्ड्रिया, मलेशिया, डिसफेक्टेड या मल मैलिंगर। तो इसको हाइपोकॉन्ड्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? हाइपोकॉन्ड्रिया कहते हैं। और हाइपोकॉन्ड्रिया जो होता है इसका मतलब होता है रोग भ्रम। और जो मलेशिया लिखा हुआ है, मले मैलाइज लिखा हुआ है, मैलाइज का मतलब होता है बेचैनी, अव्यवस्था, और डिसअफेक्टेड का मतलब होता है असंतुष्ट, और <coughs> मैलिंगर का मतलब होता है कमजोरी करना, कामचोरी करना, सॉरी। चलिए फिर क्या लिखा हुआ है 91 में? The worship of ideal और इमेजेस, मतलब जो बहुत आइडियल मतलब जो बहुत महान हो उन लोगों की पूजा करना, उनको क्या कहते हैं? तो एथिज्म, थीज्म या आइडियोलेटरी या इन इकोनोक्लाज्म कहते हैं। तो दोस्तों आइडियोलेटरी होता है, आइडियल मतलब जिसको हम बहुत ज़्यादा मानते हैं, मूर्ति पूजा जिसको कह सकते हैं। एथिज्म अनीश्वरवाद होता है, थीज्म आस्तिकवाद होता है, और इन इकोनोक्लाज्म जो होता है उसका मतलब होता है मूर्ति भंजक, इकोनोक्लास्ट भी बोलते हैं उसको, मूर्ति तोड़ने वाला, ठीक है। बानवे नंबर देखिए, 92 मतलब क्या हो जाएगा? समथिंग that is poisoner और अनहेल्थी। तो ट्राइबल, टॉक्सिक, ट्रॉपिड या ट्रेजिक, तो टॉक्सिक हो जाएगा। टॉक्सिक मतलब जहरीला या विषैला होता है। चलिए, remedy for all diseases panacea होता है, सभी जो मतलब ये कह सकते हैं <coughs> जिसको रामबाण कहते हैं, सर्व रोग नाशक औषधि, जो सभी रोगों को खत्म करने वाली दवाई।
A person who has lost the protection of the law, जो मतलब लॉ की प्रोटेक्शन खो चुका हो वो पर, उस आदमी को क्या कहते हैं? तो आउटलॉ, इमेज, इमिग्रेंट और आउटकास्ट, ऑर्फन। तो दोस्तों उसको आउटलॉ कहते हैं, लॉ से बाहर हो जाएगा, यानी कि कानून से बाहर। Irresistible craving for alcoholic drinks, इसका मतलब दोस्तों क्या होता है? डिसोमेनिया होता है। डिसोमेनिया का मतलब होता है जो पियक्कड़ होता है, ठीक है। चलिए लास्ट में देखिए यहाँ पे कुछ मीनिंग्स मैंने अभी अवॉइड कर दी थी क्योंकि इनमें मुझे ऐसा नहीं लगा कि आपको बतानी चाहिए, जहाँ पे मुझे लगता है मैं चारों मीनिंग्स क्लियर कर देता हूँ। चलिए वन हु डिजर्ट, ऊपर से वीडियो भी बड़ा हो रहा था तो इसलिए थोड़ा सा साइड साइड करना पड़ा। One who desert his principles और पार्टी, तो इसको दोस्तों क्या कहते हैं? ये रेनीगेट कहलाता है, सर्वधर्म त्यागी होता है, जो सब कुछ तोड़ चुका छोड़ चुका हो, ठीक है, क्या हो जाता है? रेनीगेट, ठीक। और इसमें जो अपोसेटल लिखा हुआ है इसका मतलब सुधारक नेता होता है, और प्रोसेलेट लिखा हुआ है धर्म धर्मांतरित लिखा होता है, क्रिटिक का मतलब होता है आलोचक। One who intervenes between two or more parties to settle difference, क्या होता है इसका मतलब? इंटरमीडिएटरी मतलब मझवा, मीडिएटर जो होता है ये उसको कहा जाता है मध्यस्थ प्रतिनिधि। The habit of always admiring oneself, एक ऐसी आदत जिसमें अपने आप को एडमायर करता है वो क्या कहलाता है? ये नैरिसिज्म कहलाता है, नैरिसिज्म कहलाता है। इसका मतलब दोस्तों क्या होता है? इसका मतलब होता है आत्ममोह, जो अपने आप से इतना मोह है कि वो अपने बारे में ही सब कुछ बताता रहता है। To take back without withdraw और renounce, to take back withdraw और रिनाउंस, अच्छा मतलब वापस आ जाना, लेना या इस तरीके से। तो इसका मतलब रिकेंट होता है, रिकेंट का मतलब होता है अस्वीकार करना, रिपेंट का मतलब होता है पश्चाताप करना, और रिट्रेस का मतलब होता है दोहराना, पता लगाना या वापस जाना, और रिफ्यूज का मतलब होता है मना करना या इनकार करना। चलिए दोस्तों देखिए आज निन्यानवे, क्योंकि एक पेज जितना था मैंने वो करा दिया, फिफ्टी के लिए मुझे एक अलग से पेज बनाना पड़ता तो इसलिए मैंने नहीं बनाया था। चलिए दोस्तों कोई नहीं, आपके जो पूरे लगभग उनचास क्वेश्चन थे वो मैंने देखिए वन वर्ड फिर से करा दिए हैं, और आने वाले समय में भी आपको इसी तरीके के और भी वीडियोस मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।